गुड मॉर्णिंग कैसे हो सब पढ़ियां शेलोग आज हम लोग डसकेसन करेंगे एक और वीडियो के साथ Valuation of Goodwill का Part 3 हम Valuation of Goodwill अब तक दो पार्ट में कर चुके हैं पहला में हमने सर्फ और सर्फ tutorial कराया उसके बाद दूसरे जो वीडियो कराये उसमें हमने कराया Goodwill का Valuation के Simple Average Method से आज उमीद कर रहे हैं कि जो भी है Goodwill में जो कुछ भी है आज के आज करेंगे यानि जो कुछ भी Goodwill में है वो सारा का सारा आज ही करेंगे ओकी शुरू कर दो शुरू करेंगे आज हम आपको question नहीं दिखाने वारे पिछले वीडियो में हमने question दिखाया था question दिखाने से थोड़ा सा problem हो जाता था कि वीडियो चोटा हो जाता और question आप सिर्फ सुनोगे और सुन करके समझ लोगे चलिए हमारे पास book है S.K.S.िंग का अगर आपके पास book है S.K.S.िंग का तब तो कोई दिकत ही नहीं होगा अगर book नहीं है तो फिर आप सिर्फ सुनोगे question को आसान सारे question हो पे अब तक goodwill आसान ही है तरही पे कोई problem ही नहीं goodwill में हमने एक homework में दिया था कुछ question क्या आपको याद है हमने कुछ question homework दिये थे अगर हाँ तो आपने किया होगा उमीद करते हैं आप question कर लिए हो अगर नहीं किये हो तो मेरे साथ-साथ करो मेरे साथ-साथ करो हमने homework पे कौन-कौन से question दिये थे एक बार हमें remind करो जल्दी-जल्दी से remind करवा दो कि हमने कौन-कौन से question homework में दे रखते हैं जाना तक हमें याद आ रहा है हमने question number 4 तक discuss किया और उसके बाद हमने question number 5, 6, 7 से हो गया है sir sir आप आसान वाला question करवा दिये और भारी वाला हमें दे दिये और पूछते हैं हो गया क्या हमसे होगा बिल्कुल हो जाते अगर तुम कोसिस करते ना तो पकका-पका हो जाता चीक है अगर तुम नहीं किये हो तो हम कराएंगे अभी कराएंगे अभी करवाएंगे चल शुरू करें क्या है क्योश्चिन एक बर पढ़के दिखा दे पढ़के सुना दे यह है क्योश्चिन नम्र फाइप क्या आपको दिख रहा है क्योश्चिन नम्र फाइप यह है क्योश्चिन नम्र फाइप क्या आपको दिख रहा है, question number 5, नहीं दिख रहा है, ये बड़ा question, नहीं दिख रहा है, हम बता रहे है, सुनिए, the profit of the firm for last three years were as follows, profit दे रहा है, तीन साल का profit दे रहा है, year, one, two, three, ये तीन साल के profit है, बताईए कितना कितना, profit है 2013 का, 2013 का 40,000, ये हमारे profit है, ये हमारे profit है, 40,000, उसके बाद का profit, 50,000, 2014 का profit है 50,000, और 2015 का profit है 45,000, उसके साथ साथ कुछ bracket में लिख रहा है, 2013 वाले में लिख रहा है, including an abnormal gain of rupees 5,000, बताओ, क्या ये abnormal gain बार बार होगा, क्या ये abnormal gain को मालने हमारा profit है normal, नहीं से, ना में लिख रहा है abnormal gain, ये वाला profit, हमारे profit में नहीं आना चाहिए, abnormal gain, ये वाला profit, हमारे profit में नहीं आने चाहिए, क्यों नहीं आने चाहिए, क्योंकि ये profit किसी कारण से ऐसे हो गया, जो हमारे business का operation है, business operation नहीं है, इसके लिए हम इसे क्या करेंगे, बाहर करेंगे, उसके बार दूसरा, 2014 में बुला है, after charging abnormal loss, ये लोग, अब हमारा abnormal loss है, क्या ये abnormal loss हमान नहीं normal खर्चा, नहीं, अगर normal खर्चा नहीं है, तो इसे भी क्या करना पड़ेगा, बापस करना पड़ेगा, यानि ये खर्चा हमने क्या करका होगा, इस profit से minus करका होगे, हमें क्या करना पड़ेगा, अभी bless कर गए, हमें अपने profit को ठीक करना होगा, हमने insurance premium paid कर दिया, क्या ये premium हमारे normal खर्चे होते हैं, जी हाँ, ये खर्चे हमें regular पे करने होगे, ये खर्चे हमें regular pay करने होगे, किस कारण से, क्यूंकि हमने अपने properties का, form के properties को, क्या कराया है, NCO'd कराया है, बस question खतम, calculate the value of goodwill on basis of two years purchase of average profit for three years, ये तीन साल का average profit बताईए और उसके बाद आप goodwill बनाओ, goodwill बताएए, low, सबसे पहरे, हम क्या calculate कर रहे है, adjusted profit, क्या calculate कर रहे है, adjusted profit, हम निकाल रहे है, adjusted profit, पिताओ कितना, 35,000, ये कितना, 50 plus 10, 60,000, और ये आजाएगा, minus, 40,000, ये आगए हमारे, ये आगए हमारे, adjusted profits, हम निकालेंगे, average adjusted profit, average adjusted profit, बताओ कैसे निकालोगे, सारे को add करोगे, और number of viewers से divide करोगे, 35,000, plus 60,000, plus 40,000, divided, 1, 2, 3, तीन साल है, इसलिए 3 से divide करेंगे, बताओ कितना आएगा, बताओ कितना, एक लाख पैंती सिकर, एक लाख पैंती सिकर, divided 3, रुपीज 45,000, ये क्या आगया, average profit, future expected average profit आगया हमारा, अगर हमारे पास average profit आगये हैं, तो हम निकालने के क्या, good will, good will equal to, good will equal to, बताओ क्या होता है, average adjusted profit, average adjusted profits, into, number of years, purchase, अब daily daily हमें थोड़ी न बता ले, number of year purchase क्या होता है, ये आपको पता है, क्या होता है, आपने लाया, 45,000, into, number of years purchase कोशिल ने बोला है, 2, इसलिए good will equal to, 90,000, रुपीज 90,000, good will कितना आगया, 90,000 रुटेया, क्या भारी था, बताओ, हाँ सर, हाँ, हमें तो average adjusted profits ही नहीं निकालने आ रहे थे, अब आगये तुम्हें average adjusted profit निकालने, जल्दी सही से लिख लो, आगये वाला कोशिल करेंगे, जल्दी से लिख लिजे, आगये का कोशिल करेंगे, ओके सर, हमने लिख लिया, अच्छा, कोशिन नमबर नहीं लिखिया, कोशिन नमबर कौन सा था, 5, कोशिन नमबर 5, यह है हमारा कोशिन नमबर 5, ओके, हटाओ, कोशिन नमबर करेंगे 6, क्या है, पढ़ो, पढ़ेगे कोशिन नमबर से, हम कर रहे हैं, कोशिन नमबर 6, शुरू करो, क्या लिख रहे हैं, पाँच साल के प्राफिट से यह हुए है, क्या क्या है, क्या करोगे बताओ, 6,000 रुपए का तुमने प्राफिट कमाया है, जिसमें 2,000 के ऐसे प्राफिट है, जो इस बिजनस से नहीं, कहीं और से आगया, अच्छानक हमारे पास आगया, क्या उसे हम प्राफिट में कंसिडर करें, नहीं, और परपस ऑफ गुट बिल, हमें वो वाले प्राफिट को नहीं लेने चाहिए, क्यों नहीं लेने चाहिए, क्योंकि वो अबनॉर्मल, किसी कारण से हो गया, रेगुलर नहीं हो गया, इसलिए हमें हटाने, उसके बाद सेकेंड एर में बोला है, 14,000 तो प्राफिट, excluding रुपइस 4,000 as insurance premium, आपने एक ऐसा खर्चा छोड़ रखता है, एक ऐसे खर्चे को छोड़ रखता है, जो आपका नेसिसरी खर्चा है, आपने insurance कराया, आपको premium pay करना पड़ेगा, और आपने उस premium को छोड़ रखता है, क्या करना पड़ेगा हमें उस premium को बापस से हटाना पड़ेगा यानि लेस करना पड़ेगा third year profits 4,000 after charging and abnormal loss रुपिज 2,000 third year में profit तो हुए है 4000 लेकिन उसमें से 2000 abnormal loss हटाया हुआ है क्या ये abnormal loss बार बार होगा नहीं इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा और वापस से add करने होगे fourth year में 2000 का loss और fifth year में 16,000 का profit हम लिखेगे years ये 5 साल है हमारे पास और इस 5 साल में हमने profit कमाए है हमारे profits हुए है 6,000, 14,000, 4,000 और 2,000 का loss और 2,000 का loss और 2,000 का loss 16,000 का profit 2,000 का loss 16,000 का profit ओके, अब कुछ adjustment है, abnormal gain, बताओ आप क्या करें, सर हटाएंगे, abnormal gain, हटाएंगे, क्यों हटा रहें, क्योंकि इसमें already add रहा होगा, बाकी में कुछ नहीं, ये तो पहला, दूसरा, दूसरा बोला है, insurance premium, insurance premium, ये दूसरे साल में हुआ, चार हजार का आपने insurance premium paid किया, उसे बापस lace नहीं किये, अगर खर्चे नहीं माने थे, अब मान लो खर्चा, third year, after charging abnormal loss, abnormal loss, loss है, loss है, loss है third year में, two thousand का, ये दोनों में कुछ नहीं, ये दोनों में कुछ नहीं, बाकी तो कुछ है ही नहीं, number of year purchase बोल रखता है, four, number of year purchase बोल रखत है, four, बताओ, क्या आप नहीं निकाल दोगे adjusted profit, बताइए कितना कितना, four thousand, ten thousand, six thousand, two thousand का loss, अभी भी loss ही है, sixteen thousand, ये है हमारे adjusted profit, अगर हमारे adjusted profit आ गये, तो हम निकालेंगे, average adjusted profit, average adjusted profit, क्या निकाल के आएगा, four thousand, plus ten thousand, plus six thousand, plus, sorry, minus two thousand, plus sixteen thousand, divided five, one, two, three, four, five, चार दस चौटर, बीज़, 34 thousand, divided five, 34 thousand को five से divide करो, बताओ कितने आते हैं, बताइए कितने आते हैं, 34 thousand को अगर five से divide करेगे, तो क्या आएगा, six thousand, eight hundred, goodwill equity, goodwill equity, average adjusted profit, और future expected profit, जो लिकना है लिक सकते हो, average adjusted profit, into, number of years, number of years, purchase, 6 thousand, eight hundred, into, number of years, purchase, कितना दे रखा है, four, number of years, purchase, कितना दे रखा है, four, twenty seven thousand, goodwill equal to, twenty seven thousand, goodwill equal to, twenty seven thousand, क्या यह भारी था, तुम होंबग किये नहीं, ना लाएक हो, चलो, क्या लिख लिए हो, हाँ सर हाँ, आप question number seven बताएए, हो, हम कोश्य नमबर seven बताएए, लिजी, कोश्य नमबर seven, पढ़ दे कोश्य एक बार, अचा seven कर दीजे ना, seven, कुशो, कुशो, seven कर दीजे, तुमने बोला seven कर दीजे, हमने कर दीजे, हमने कर दिया, श्यालो, कोश्य नमबर seven, X and Y, are partner sharing profit and losses in the ratio of three to two, X और Y दो partner, जो अपने profits को बाठता है, three to two के ratio में, okay, they agree to take into partnership for Jade, one third sir, Jade को अपने business में admit करना चाहता है, यह तो admission का question है, क्या फरक पढ़ता है sir, admission का हो, retirement का हो, fundamental का हो, date का हो, कोई फरक नहीं पढ़ता, हमें तो सिर्फ goodwill calculate करने हैं और हम focus उस पर कर रहे है, goodwill पर, for this purpose, goodwill is to be valued at two years purchase, number of year purchase हमें मिल गया, कितना, two, number of year purchase कितना मिल गया, two, okay, two years purchase, of the average profit of last four years is spare as follows, 4 साल के profits दे रखते हैं, चलिए question साथ साथ लिखेंगे, number of year, one, two, three, four, ये चार साल हमारे पास हैं, और इस चार साल के profit हैं, पहले साल में, एक लाख पचास कर, दूसरे साल में, एक लाख बीस कर, तीसरे साल में, एक लाख असी अजार, और चाथे साल में, एक लाख सतरहजार रुपे का लॉस, एक लाख सतरहजार रुपे का लॉस, तीसरे साल में बोला है, लॉस है एक लाख सतरहजार में, क्या यह गलती कर दिया है, प्रिंसिपल इरे हो गया क्या, बताओ, आप अगर मोटर कार खरीद होगे, या मोटर वाइक खरीद होगे, या कोई भी आसेट्स खरीद होगे, उसे खर्चा मान होगे, नहीं सर, नहीं, बिल्कुल नहीं, हम उसे आसेट्स मानेंगे, इसने क्या किया, खर्चा मान लिया, लास्ट येर में, ये एक लाख सतरहजार का लॉस में न, पचास जार तो उसने गलती से नहीं किया, गलती मतलब क्या गलती किया है, कि मोटर वाइक खरीदा, और उसको ख अगली डेबिट, अगली डेबिट, बाइ, मोटर कार, एजुम्डे ट्रेवलिं एक्सपेंस, इतने का, पचास जार, ये सब में खुछ नहीं, ये सब ठीक है, अब बताओ, और कुछ लिखा है, आगे क्या लिखा है, और बीच, डेप्रिशेशन इस्टु बी चार्ज 20 पर और देखो, अब क्या हुआ, तो अगर इसे ट्रावलिंग एक्सपेंस माल लिया था, तो इसका डेप्रिशेशन हम रिकॉर्ड नहीं किया होंगे, क्योंकि पूरा पचास जार रिकॉर्ड कर लिये थे, अब जब हम इसे ऐसेट्स बनाएं गए, तो हमें डेप्रिशेशन भ और यहां पर डेप्रिशेशन, बताओ, 20%, 50,000 का 20% कितना आएगा, 3,000, अब निकलते आजाएगा हमारा, अजिस्टेट ब्राफट, 150,000 कुछ ही नहीं, 120,000 इसमें भी कुछ नहीं, 180,000 इसमें भी कुछ नहीं, यहां पर आजाएगा, एक अस्टी में से पचास किया, एक अस्टी में से पचास किया, एक लाख तीसजर का अभी भी लॉस, क्या है, एक लाख तीसजर का अभी भी लॉस, लॉस हुआ है, लॉस ही रहेगा, क्या है, लॉस हुआ है, लॉस ही रहेगा, यह चेंज थोड़ी नहों जाएगा, लॉस है, लॉस ही रहेगा, अब हम नि ügen इंचिन के Пडिल ककल अगर मीशिर में आचित का गार गारी नियुपक्ति ख昨wa बीटृच्टा हो gena Okay sir ,Okay total करो बतादो 20-20,Segrees कितना रहे? कितना रहे? एक बार तूमैडलेस कर लेना यह आ रहे है तीन लाख बीशिकन यह चालिए आच्छार बाए ठीक है तीन लाग विस्टर यह कैंसल होके आजाएगा 80 पॉक्स आच्छार तो बढ़ी गुट विलिपोए तो आपरेज प्रॉफिट इंट्व नंबर आफ यह परचेज आपने निकाल करके लाए अब्रेज प्रॉफिट नंबर आफ यह परचेज किकना तो क्या है रुपीज वान लाग सिच्टी फाट ये है हमारे गुड़वन ये है हमारे गुड़वन क्या आसान नहीं है बताओ अब हम कुछ बात करेंगे इससे अलंग अच्छा पहले लिख लिए हैं कि आई नहीं है से अलंग ये रिए हैं अब हम कुछ नया बात करेंगे, बहुत सारे question करेंगे, अब हम बात करेंगे betted average का, ये था simple average method, अब हम बात करेंगे betted average profit method का, betted average profit method होता क्या है और कैसे calculate किये जाते हैं? सुनो, betted average profit method, हम बात करेंगे betted average profit method का, okay, सुनिए, क्या होगा betted average profit method, betted average profit method, जैसे हम simple average निकाल रहे थे, वह ऐसे भी betted average निकाले जाएंगे, अब betted average का मतलब क्या, माल लो, आपने 5 साल business किया, और इस 5 साल में आपका हर साल profit increase कर रहा है, या किसी trend में चल रहा है, trend का मतलब या तो increasing trend हो, या decreasing trend हो, इसका मतलब क्या, कि जो सबसे नजदीक का profit है, वो सबसे ज्यादा relevant है, बोलो हाँ या ना, क्या मतलब, आपने 5 साल के लिए business, 5 साल लगातार business किया, year 1, year 2, year 3, year 4, year 5, अब ये 5 साल में कौन सा profit सबसे अच्छा profit माना जाएगा, यानि कौन सा profit सबसे relevant profit है, year 1 बाला या year 5 बाला, किसको हम genuine माने, यानि किस से अगले साल का prediction किया जा सकता है, सर, सर, year 5 बाला एकदम नजदीक है, इसलिए ये सबसे ज्यादा बढ़िया है, इसी के अनुसार अगले साल बाला profit निकल के आएगा, जी बिलकुल, कैसा ही होता है, इसलिए बोला जा रहा है, कि year 1 बाला सबसे पूराना profit है, और इसका relevant सबसे कम है, तो इसको कम बेट दो, जैसे जैसे year आगे आ रहा है, यानि जैसे जैसे नजदीक है, उसको ज्यादा बेट दो, और उस बेट के अनुसार हमें एक profit बताओ, क्या होगा, यानि जिसका जितना ज्यादा relevancy, अब 10 सल पूराने profit से क्या ले ना देना, आज हमने business start किया, क्या उतना ही कमाएंगे, जितना 10 सल बाद कमाएंगे, नहीं न, नहीं, इसलिए हम betted average follow करें, अब ये betted average में हम कैसे करते हैं, betted average profit method में सबसे पहले हम profits पे बेट है according to years, जो सबसे नजदीक का year है, उसको सबसे ज्यादा बेट दिया जाता है, और जो सबसे पूराना years है, उसको सबसे कम बेट दिया जाता है, उसके बाद उसका निकालते हैं product, product निकालने के बाद हम total product निकालते हैं और total bets निकालते हैं, और उसके बाद हम calculate करते है average profit, एक यह है यह है यह है 2010, 2011, 2012, 2012, 2013, 2013, 2014, 2014, 2015, यह हमारे पांच साविस हैं फाइव यह हमारे फाइव यह और इसके प्रॉफिट्स दिये हुए इसके प्रॉफिट्स दिये हुए यह हमारे पास उसके प्रॉफिट्स ट्विट्स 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 ट् दिया है वही, अगर नहीं भी दिया होता, तो हम बेट कैसे लगाते हैं, जो सबसे नजदीक का साल है, उसको सबसे ज्यादा बेट, और जो सबसे पूरा न साल है, उसको सबसे कम, यानि इसे 1, 2, 3, 4, 5, ये हैं हमारे बेट, आपको बता चलके कैसे लगाते हैं बेट, ओके, ह 20,000, 20,000 into 120,000, 24,000 into 48,000, 30,000, 30,000, 90,000, 25,000, 800,000, 8,850, 99,000, अब लगाएंगे टोटल, किसका किसका टोटल लगाने हैं, यह बेट का टोटल लगाने हैं, और प्रोडक्ट का टोटल लगाने हैं, दोरों का टोटल लगाने हैं, बेट का टोटल लगाने हैं, और प्रोडक्ट का टोटल लगाने हैं, लगाओ बेट का टोटल, यह एक लाख नाव अच्छी दो लाख अच्छी अचार तीन लाख तीन लाख अड़ता लिस्टा अब निकालेगे अबरेज प्राफिट बेटेड अबरेज प्रोड़क्ट sum of products divided total base 3,48,000 divided 15 बताजिये divide करके कितना आएगा डिवाइड करके कितना आएगा? 23,200 गुड्विल इक्वरिट आबरेज प्रॉफिट एंड नमबर आफ एर्स पर चाहिए 23,200 इंड नमबर आफ एर्स पर्चेस दिया हुआ है क्या? 3 दिया हुआ है 60 रुपीज 69,600 यह है हमारा अच्चक यह है हमारा अच्चक अब हम आगे वाले कोश्चिन करें कैसा लग रहा है? क्या मजा आ रहा है? क्या गुडुल पढ़ने में आपको मजा रहा है? तो जल्दी जल्दी से सेर करो, लाइक करो, कमेंड भी करो कैसा लग रहा है आपको? अब हम बात करेंगे शूपर प्राफिट में अच्छा है? अब हम बात करेंगे शूपर प्राफिट में अच्छा है? जैसा नाव वैसा काम सूपर मतलब उपर सूपर मतलब उपर सूपर प्राफिट का मतलब होता है नॉर्मल प्राफिट से ज्यादा कमाना क्या मतलब? सूपर प्राफिट का मतलब होता है नॉर्मल प्राफिट से ज्यादा कमाओ अब नॉर्मल प्रॉफिट से ज्यादा कमाने का मितलब क्या सपोज ए और दो ए और बी दो पार्टनर है अभी पार्टनर सी पटा ए और बी दो और हुशान ये रहा हमारा ए हस्ता हुआ और ये है हमारा बी थोड़ा सा घबराया हुआ ये दो इंसान ए और बी ने लगाया दस लाक रुपे अपने बिजनस में और बी ने लगाया दस लाक रुपे अपने बिजनस में ए ने लगाया है दस लाक रुपे अपने बिजनस में और बी ने लगाया है दस लाक रुपे अपने बिजनस में ए इस दस लाख रुपे से दो लाख रुपे कमाता है साल का, बट भी दस लाख रुपे से एक लाख रुपे कमाता है साल का, यह इसके प्राफिट है, और यह इसके कैपिटल है, इसके कैपिटल यह हो गए, और प्राफिट से हो गए, बताओ, क्या भी परिशान नहीं होगा, कि हम एक लग कमा रहे हैं और मेरे जितना capital लगा करके एक दो लाख रुपे कमा रहा है कितना ज्यादा कमाता है इसी को बोलते हैं super profit एक लाख यानि नॉर्मल जो capital आप ले लगाया उस capital पे आप कितना ज्यादा कमाते हो जितना ज्यादा कमाते हो उसी को हम क्या बोलते हैं सूपर प्राफिट अब समझ में आ रहें सूपर प्राफिट क्या होता है यानि नॉर्मल बिजनस से मिलने वाले प्राफिट से कितना ज्यादा कमा रहे हो और जितना ज्यादा कमाते हो तो वही आपके क्या हो जाते हैं, चलो, हमारे पास question है, 9-8, पढ़िए, 7-7 पढ़िए, बुख है तो ठीक है, नहीं है तो सुनो, A firm has capital of Rs. 90,000, कितने का capital लगाया है, एक firm है, जिसने पुंजी लगाया, capital लगाया है, कितने रुपे का, 90,000 रुपे का पुंजी लगा, the normal profit is estimated at 10%, normal profit कितना कमायेगा, वो normal कमाता है, 90,000 का 10%, 10% का मतला, 9,000 रुपे वो साल का कमायेगा, okay, कितना कमायेगा, 9,000 रुपे वो कमायेगा, if the actual profit of the firm is 13,000, और actual में उसने कमाया है, उसने कमाया है, रुपेज 13,000 रुपे उसने कमाया है, calculate the value of goodwill on the basis of 3 years purchase, number of year purchase, दिया हुआ है 3, of the super profit, सबसे पहले क्या था, calculate करना super profit, super profit equal to actual profit, minus, normal profit, actual profit कितना कमाया, 13,000, normal profit कितना है, 9,000, super profit कितना रिकल के आगया, 4,000, अब हम लिखें ये goodwill, goodwill लिख़़टो, super profits, into, number of years, purchase, आपने लाया super profit 4,000, number of year purchase दिया हुआ था 3, number of year purchase दिया हुआ है 3, कितना आ गया, 12,000 अंसे, देखो कितना आसान है, क्या, तुम नहीं बना देते, क्या तुम नहीं बना देते, बिल्कुल बना देते, लेकिन तुम बनाते नहीं हूँ, यही तो दिक्त है, चलिए, 9B, 9B, लिख लो, लिख लो, उसके बाद करेंगे 9B, चलिए, 9B, A firm has entered, sorry, A firm has earned profit of Rs. 20,000, 6,000, 12,000 and 8,000 respectively in the last 4 years, चार साल का profit एक फर्म का दिया हुआ है, 20,000, 6,000, 12,000 और 8,000, The capital invested in the firm is Rs. 50,000, और उसने capital लगाया कितने का, 50,000, हम लिखेंगे, कॉश्च नमर 9B कर रहे हैं, Capital Implied, Rs. 50,000, Profits, 1, 2, 3, 4, Profits, 1, 2, 3, 4, 2, 6, 12, 8, 2, 6, 12, 8, यह उसके profit है, 20,000, 6,000, 12,000, 8,000, उसके profit है, The rate of expected, The rate of return, Expected from capital invested is 15% परेना, Rate of return ने रखकर, Normal rate of return 15%, सबसे पहला काम, Normal Profit, Capital Implied into 15%, 7,500, Normal Profit equal to 7,500, Actual Average Profit, 20,000, Plus 6,000, Plus 12,000, Plus 8,000, Divided 4, 26,000, 46,000, Divided 4, 11,500, 11,500, 11,500, Super Profit, Super Profit equal to, Actual Profit, Minus Normal Profit, Actual Profit हमारे पास, 11,500, Or, Normal Profit, 7,500, यह अचारे ता, Subset के ता, के ताँचे, 4,000, Goodwill equal to, Super Profit, into Number of Year Purchase, अचे Number of Year Purchase, कहीं पे ताँचे, देखे, 3 years, Number of Year Purchase, लिखा है, 3 years, 4,000, into 3, 12,000, रुपीज 12,000, Goodwill, Goodwill equal to, रुपीज, 12,000, क्या और भी, कोशिन करवा दे, नहीं सर, नहीं, हम खुदी करेंगे, ओके, यह आपके, आज के सिट्टिव, आपने बस आज, इतना ही पढ़ा, एक और वीडियो लाएंगे, जिसमें, हम कराएंगे, Valuation हमने करा दिया, एक बच गया है, Capitalization और उसे भी करा देंगे, अगले वीडियो से, कल, आप regular वीडियो देखना सुरू कर दो, और साथी साथ, हमारा चैनल, अगर अब तक आप ने सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब भी करिए, हम बहुत महिनत कर रहे हैं, आप भी अपना पूरा-पूरा, समर्थन देजी, उसके साथ-साथ, हम, नेक्स्ट वीडियो वे, मेथड़ आफ, सार्य, जो आपके पार्टनर्सिप, पूरे पार्टनर्सिप में काम आइगा, अडवेशन के ताइम, रिटार्मेंट के ताइम में, डेजूलुशन के ताइम में, सभी ताइम पे काम आते रहेंगे, ऐके, तैंक्यू बइरी मुच्च, बाए-बाए-